बाद मेरे पास दिमाग नहीं था कि मैं बैठ के बॉलें गिनूं, मैं मैच देखने लगा। मैं साढ़े बारह ओवर खेले थे, कमाल सुनिएगा आप अभी इस मैच का, तारीफों के पुल्ला बांधिएगा। साढ़े बारह ओवर में होती हैं पिछहत्तर गेंदें, सेवेंटी फाइव। आयरलैंड ने अड़तालीस बॉलें डॉट खेल रखी थी।
क्रिकेट का जनाजा, ugliest team on planet earth, Uganda, Ethiopia और जो भी, जो भी आप कोई उस तरफ की टीम, कोई अफ्रीका की कोई भी टीम ले लें, ये बंद कर जाओ, कोई भी टीम ले लें, इससे घटिया क्रिकेट आपको नजर नहीं आएगी।
सारी यूनिटी दिखा रहे हैं, इमाद से भी लिपट झिपट रहे हैं बाबर, इनका खोया हुआ प्यार मिल गया इनको।
आयरलैंड का क्या कोई भी इज्जत बहाल कर लो, बहती गंगा में हाथ धो लो, हम भी वर्ल्ड क्लास है, ये बताओ दुनिया को। आयरलैंड ने इस पे मार दिया, लो हमारी आखिरी विकेट ये ले लो अपने वर्ल्ड क्लास पे तुम।
हाँ, मतलब बीस ओवर खेल गए।
अबे पांच ओवर खेल गए आखिरी के वो।
लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज पाकिस्तान की क्रिकेट टीम का फेस कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं। इन,
दोबारा को सब लोग तालियां बजाओ इस पाकिस्तान की टीम के लिए जिन्होंने वर्ल्ड कप जीत लिया है। हमारा वर्ल्ड कप यही था भाई, हमने बस माइटी आयरलैंड को हराना था, बाकी हमें पता है कि हमारी औकात घंटा नहीं है किसी को हराने की। पता नहीं क्यों बार बार हम कहते हैं कि हमारी टीम नंबर वन, हमारी टीम नंबर वन। हमारी टीम को कोई घर में अपने प्लम्बर ना रखे और हमारी इस टीम को लोगों ने नंबर वन बनाया हुआ है।
अ, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को असल में, अ, रोका गया है और किस चीज से? Sources says the players of the Pakistani cricket team are allowed to upload Eid pictures and videos because this might soften the hearts and bring down the anger of Pakistani fans. कि आपने घर जाकर बकरे के साथ, दुम्बे के साथ, आपने, अ, जानवरों के साथ, ग-, ग-, जो गाय है उसके साथ, अ, तस्वीरें लगानी है, अच्छी अच्छी तस्वीरें लगानी है, इसकी वजह से शायद जो लोगों के अंदर गुस्सा है वो कम हो। गुस्सा
इनकी फिटनेस देखें, इनकी पर्सनालिटी देखें, इनका डिमिनर देखें, they have made a laughing stock of the entire team. पेट निकले हुए हैं, निहारियों के शौकीन हैं, कढ़ाइयों के शौकीन हैं, प्लेटें बिरयानियों से भरी होती हैं।
एक बड़ी अफसोसनाक डिसअपॉइंटमेंट्स के साथ, शर्मिंदगी के साथ पाकिस्तान वर्ल्ड कप से बाहर हो गया है। आज
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप के सुपर एट में नहीं पहुंच पाई। कल अपनी आखिरी मैच आयरलैंड के साथ मुश्किल से जीतने के बाद भी पाकिस्तानी अवाम ने पाकिस्तान टीम को धमकी लगा दिया। अपने टीम के खराब प्रदर्शन के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड काफी सख्त कदम उठाने जा रही है। पीसीबी पाकिस्तानी खिलाड़ियों की सैलरी में कटौती करने जा रही है। पाकिस्तान को पहले संयुक्त राज्य अमेरिका के हाथों सुपर ओवर में हार झेलनी पड़ी थी। उसके बाद टीम इंडिया ने छह रनों से उन्हें हराया था। Pakistan team T20 world cup से जल्द बाहर होने के लिए टीम के भीतर गुटबाजी और महत्वपूर्ण क्षणों में सीनियर खिलाड़ियों के बीच खराब प्रदर्शन को जिम्मेदार बताया जा रहा है। शाहीन शाह अफरीदी कप्तानी गंवाने और बाबर द्वारा जरूरत पड़ने पर उनका समर्थन नहीं करने से नाराज हैं, जबकि मोहम्मद रिजवान कप्तानी के लिए विचार नहीं करने किए जाने के लिए नाखुश हैं। एक्सपर्ट्स की माने तो पाकिस्तान टीम तीन गुट में बटा हुआ है। एक का नेतृत्व बाबर आजम कर रहे हैं, वहीं दूसरे खेमे की अगुवाई शाहीन और तीसरी की रिजवान कर रहे हैं। यही सबको देखते हुए पाकिस्तान अवाम गुस्से में है और पाकिस्तानी टीम को वार्न किया गया है कि पाकिस्तान का कोई भी खिलाड़ी अपनी पिक सोशल मीडिया पर शेयर ना करे।
पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर जो टॉप ट्रेंड है वो ट्रेंड है Pakistan versus Ireland, Pakistani cricket team, Babar Azam, Shaheen Afridi, ये टॉप ट्रेंड कर रहे हैं। और आज मैं देख रहा था कि स्टेडियम के अंदर बहुत कम तादाद में लोग वहां पर मौजूद थे, लेकिन बहुत सारे लोगों ने अभी भी वो उठाए हुए थे, उन्होंने बैनर्स उठाए हुए थे, उन्होंने प्ले कार्ड्स उठाए हुए थे और उनके ऊपर लिखा हुआ था कि तुम हमारे दिलों से कभी भी नहीं जाओगे। अब एक बड़ी अफसोसनाक डिसअपॉइंटमेंट्स के साथ, शर्मिंदगी के साथ पाकिस्तान वर्ल्ड कप से बाहर हो गया है। आज पाकिस्तान की बॉलिंग में वो अग्रेशन दिखा, आज शाहीन अफरीदी गुस्से में नजर आया। शाहीन अफरीदी ने पहले ओवर में दो विकेटें ली, पावर प्ले में पांच हम आउट कर चुके थे। आज वो बॉडी लैंग्वेज आई थी, आज चीखना चिल्लाना बहुत कुछ मौजूद था, लेकिन आज चेहरों के ऊपर एक शर्मिंदगी थी, आज चेहरों के ऊपर एक परेशानी थी, आज कैमरे फेस नहीं हो रहे थे, आज एक दूसरे को खिलाड़ियों को देखना बड़ा मुश्किल हो रहा था। आ, क्रिकेट आ, हमारा तारुफ है, क्रिकेट हमारा इंट्रोडक्शन है, हमारा जुनून है, हमारा पैशन है, हमारे खून के अंदर क्रिकेट दौड़ती है। और पाकिस्तानी मुआशरा यह एक, एक ऐसा मुआशरा है जहां पर मार धाड़ है, जहां पर तबाही निकलती है, जहां पर रोजगार नहीं है, जहां पर तालीम नहीं है, जहां पर अस्पताल नहीं है। ऐसे माहौल के अंदर एक वाहिद क्रिकेट वो गेम है जो पूरी पाकिस्तानी कौम को ना सिर्फ एक प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर देती है, बल्कि हमारे माइंडसेट को चेंज करती है। सबने, मैंने, हम सब ने मिलकर जो तनकीद की है, या आगे जाकर करेंगे, या इसके ऊपर बायकॉट करेंगे, या इसके ऊपर रोला डालेंगे, उसका बुनियादी मकसद यह है कि इस गेम को हमने ठीक करना है। इसे हमने हॉकी की तरह बर्बाद नहीं होने देना, इसको हमने स्क्वॉश की तरह बर्बाद नहीं होने देना। वो जहांगीर खान आपको याद होंगे, आप कितने बड़ी पर्सनालिटीज थी, लेकिन हमने बर्बाद करके रख दिया और उन, उन, उन खेलों को हमने तबाह कर दिया। अब क्रिकेट के साथ जो कुछ हो रहा है, ये ऐसा महसूस हो रहा है, रिपोर्टेडली ऐसा महसूस हो रहा है कि इसे जानबूझकर क्रिकेट को इतना खटाई में डाला जा रहा है, या क्रिकेट ब्रांड को, क्रिकेट गेम को इतना ज्यादा कंट्रोवर्शियल, काबिल नफरत बनाया जा रहा है, ताकि ताकि उन्नीस सौ बानवे की एक यादाश्त है और उन्नीस सौ बानवे के साथ जो इमरान खान का ताल्लुक है उस ताल्लुक को ही फेड आउट कर दिया जाए। आज भी कुछ चीजें हमने देखी हैं। आज आखिरी मैच था, जरूरी था कि अबरार अहमद को खिलाया जाए, एक यंगस्टर है, नौजवान है, बड़ा तगड़ा नौजवान है, लेकिन दो हज़ार तेईस में भी उसे नहीं खिलाया गया और दो हज़ार चौबीस में भी बाबर आजम ने आज भी शद्दी को फोकियत दी, शद्दी टीम के अंदर मौजूद था, शद्दी बाहर नहीं गया, लेकिन अबरार अहमद नहीं खेल सका। अब क्रिकेट टीम के साथ हुआ क्या है, अब ये रिपोर्टर हैं, जर्नलिस्ट हैं और पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर मोस्ट ऑथेंटिकली बातचीत करते हैं। इनके ट्विटर के ऊपर जाएं, इन्हें फॉलो भी करें। ये अरफा फिरोज जकी साहब है, बड़ा जबरदस्त तरीके से क्रिकेट को फॉलो कर रहे हैं। इन्होंने ये ट्वीट किया है और ये कह रहे हैं कि सोर्सेज इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को असल में रोका गया है और किस चीज से, sources says the players of the Pakistani cricket team are allowed to upload Eid pictures and videos because this might soften the hearts and bring down the anger of Pakistani fans. कि आपने घर जाकर बकरे के साथ, दुम्बे के साथ, आपने जानवरों के साथ, जो गाय है उसके साथ तस्वीरें लगानी है, अच्छी अच्छी तस्वीरें लगानी है, इसकी वजह से शायद जो लोगों के अंदर गुस्सा है वो कम हो गुस्सा। और उसके अंदर ये लिखा गया है कि गुज़श्ता दिन पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के हवाले से एक डिनर रखा गया था, लेकिन पीसीबी ने और मोहसिन नकवी साहब ने, इन सब ने यकीनी बनाया था कि कोई भी बंदा ना उसकी तस्वीर अपलोड करेगा, ना उसकी वीडियो अपलोड करेगा, ना उसका टिकटॉक अपलोड करेगा, ना उसकी रील अपलोड करेगा, उसकी कोई भी चीज सोशल मीडिया पर जाकर आपने टेस्ट नहीं लेना, आपने शशका नहीं लेना, आपने किसी भी तौर पर उसे अपलोड नहीं करना और अवाम के सामने नहीं रखना कि जो कि ऑलरेडी लोग आपके ऊपर बिफरे हुए हैं, पागल हुए पड़े हैं।
जो कुछ आपने कर दिया है, लिहाजा इस बात को भी यकीनी बनाएं कि कोई भी डिनर की शॉपिंग करते हुए, बेगमात के साथ घूमते हुए, बड़ी बड़ी गाड़ियों के अंदर खड़े होकर एक टांग के ऊपर सेल्फी लेने से आपने परहेज करनी है और सोशल मीडिया पर नहीं डालनी, क्योंकि इसकी वजह से एक reaction आएगा और reaction इस वक्त काबिल कबूल नहीं है। सो मिर्जा इकबाल बेग साहब ने भी और मैं देख रहा था अरूज मुमताज ने भी, बहरहाल बहुत सारे लोग इस चीज के ऊपर बातचीत कर रहे हैं कि आज की मैच की भी जो सिलेक्शन है, बाबर आजम किस फ्रेम ऑफ माइंड में है, आ, किसी की समझ में नहीं आ रहा कि कम से कम आज के दिन जरूरी था कि अबरार खेलता, नए जो नौजवान आपके साथ मौजूद थे जिन्होंने खेला नहीं था वो खेलते, शायद आजम खान को भी वापस लाया जा सकता था, लेकिन बहरहाल ऐसी कोई नई चीज नहीं की गई, बल्कि उसी तरह की टीम, रिजी खेलेगा, शद्दी खेलेगा, इमाद खेलेगा, आमिर खेलेगा और उसी तरह की टीम, उसी तरह का यानी पुलाव अवाम के सामने रखा गया है। इट्स अ हाई टाइम ये टीम जब वापस आए तो बैठे, इसके ऊपर बैठे और इस चीज के बारे में सोचें। आपने छह सात खिलाड़ियों को फारिग करना है, उन्हें फारिग करके डोमेस्टिक में भेजें, दो साल तीन साल रगड़ा लगवाएं, डोमेस्टिक में इन्हें खेलने दें। डोमेस्टिक में खेलना कोई आप, आपके ऊपर तनकीद नहीं है, डोमेस्टिक में खेलकर इनका स्किल सेट चेंज करें। इस मुल्क को एक पिंजरा बना दिया गया है, एक कैद खाना बना दिया गया है और इस कैद खाने के अंदर बहुत सारे लोगों के नाम ईसीएल में डाल दिए गए हैं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में कि आप मुल्क छोड़कर नहीं जा सकते। यानी अंदाजा लगाने जिस मुल्क के अंदर उस मुल्क का साफी मुल्क से बाहर जाने पर उसकी पाबंदी हो, जिस मुल्क के अंदर उसका आर्टिस्ट सिंगर उसके मुल्क से बाहर जाने पर पाबंदी हो, मुल्क नहीं है, मुल्क नहीं है, वो एक घमासान है, वो एक क्राइसिस है, वो एक ढकोसला ड्रामा है, वो एक बदमाशी का अड्डा है, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। मैं देख रहा था शहबाज शरीफ साहब मुख्तलिफ दुनिया भर के जो लीडरान हैं उन्हें मुबारकबादें दे रहे हैं ईद के हवाले से, मेरे ख्याल में शर्मिंदा हो रहे होंगे। उन सबको पता है, जो कि जब भी ये ट्वीट करते हैं या कोई खबर रिपोर्ट होती है, नीचे ट्विटर कम्युनिटी कोड वो पोस्ट लगा देता है कि बंदा लेजिटिमेट पीएम है ही नहीं, लिहाजा ये इनकी मुबारक देना भी अगले के लिए अजाब बन जाता है और अगले के लिए मुसीबत बन जाती है।